अस्सलाम वालेकुम, hello everyone, welcome to A's recipe. आज की रेसिपी है देगी स्टाइल मटन कोरमा, जो कि बहुत ही मज़ेदार और बनाने में बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए होगा एक के जी मटन। मैं चॉप्स और बोनलेस पीसेस दोनों ले रही हूँ। अब हम तीन मीडियम प्याज लेंगे और उसे इस तरह से स्लाइस कर लेंगे। प्याज स्लाइस करने के बाद एक कढ़ाई को मीडियम हीट पर गरम करेंगे और उसमें एक कप ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल गरम होने के बाद उसमें हम अपनी प्याज ऐड करेंगे और उसको मीडियम हीट पर फ्राई करेंगे। जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तो उस चूल्हा बंद कर दें और प्याज को एक प्लेट में निकाल लीजिए। अब एक पतीली गरम करेंगे मीडियम हीट पर और उसमें ऐड करेंगे एक कप घी। घी गरम करने के बाद उसमें ऐड करेंगे दस से बारह हरी इलायची, पाँच से छः लौंग ऐड करेंगे। अब उसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून के करीब सफ़ेद ज़ीरा और एक से दो तेज़ पत्ते और खुशबू आने तक हम उसे उसमें ऐड करेंगे मटन। तमाम गोश्त को ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करने के बाद हम मटन को तीन से चार मिनट के लिए सौटे करेंगे। मटन पिंक से वाइट हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून के करीब नमक। आप अपने अकॉर्डिंग नमक को एडजस्ट कर लीजिएगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून के करीब धनिया पाउडर। धनिया पाउडर ऐड करने के बाद इसमें जाएगा दो टीस्पून रेड मिर्चों का पाउडर, यानी कि लाल मिर्च पाउडर। हाफ़ टी स्पून के करीब इसमें जाएगा हल्दी। हल्दी ऐड करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे एक कप के करीब दही। दही को फेंटने की ज़रूरत नहीं है और तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। तमाम चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच ग्लास पानी, या आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिएगा पानी, और कवर करके मीडियम हाई हीट पर हम इसको पकाएंगे तकरीबन एक घंटा या जब तक कि गोश्त गल जाए। गोश्त चेक कर लेते हैं, गोश्त हमारा सॉफ्ट हो चुका है। चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। गरम मसाला बनाएंगे। उसके लिए हमें चाहिए होगा दस हरी इलायची, दो बड़ी इलायची, दो पीपली, एक पीस जावित्री, आधा पीस जायफल, एक से दो दालचीनी और एक स्टार अनीस, और तमाम चीज़ों को ग्राइंड कर लेंगे, पाउडर बना लेंगे। अब हमें चाहिए होगा तीन टेबलस्पून के करीब सूखा नारियल और दस से बारह बादाम। इनको भी ग्राइंड करके हम इसका पाउडर बना लेंगे। मटन हमारा टेंडर हो चुका है, सॉफ्ट हो चुका है। अब हम ऐड करेंगे दो टेबलस्पून के करीब बारीक कटा हुआ जिंजर जूलियन कट।
मिक्स करेंगे। अब हम ऐड करेंगे अपनी फ्राइड प्याज। इसको मैंने क्रश कर लिया है। प्याज ऐड करने के बाद अब हम ऐड करेंगे नारियल और बादाम का जो हमने मिक्सचर बनाया था। अब हम कोरमे की कंसिस्टेंसी के हिसाब से इसमें पानी ऐड करेंगे और इसको कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए मीडियम हीट पर पकाएंगे ताकि ऑयल सेपरेट हो जाए। ऑयल हमारा सेपरेट हो चुका है। आखिर में हम इसमें जो हमने गरम मसाला बनाया था वो ऐड करेंगे और कोरमे को अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद आखिर में हम इसमें ऐड करेंगे 2 टेबलस्पून के करीब केवड़ा वाटर और इसको बिल्कुल स्लो हीट पे 2 से 3 मिनट के लिए दम देंगे और चूल्हा बंद कर देंगे। हमारी डिश रेडी है। आई होप आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।